पार्लर जाके इसे कराना थोड़ा महंगा आता है। इसलिए बहुत स्री लोग फ्रिक्वेंटली पार्लर जाना पसंद नहीं है। तो आज की वीडियो उनके लिए जो पार्लर नहीं घर पे चाहते हैं रिजल्ट। जी हाँ, आज मैं बता हूँगी स्कीन पॉलिशिंग ट्रीट्मेंट जो आप घर पे कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप मेरी चैनल के पहली बार आयों तो इससे सब्सक्राइब करो और बेल लाइक हमें ज़रूर दबाओ। चलते हैं आज के वीडियो के तरफ। इस ट्रीट्मेंट के दो स्टेप्स हैं पहला है फेस पैक और दूसरा है स्कीन पॉलिशिंग सिरम। फेस पैक बनाने के लिए आपको चाहिए एक चमच कॉफी पॉडर एक चमच चावल काटा, एक चमच बेसन। अब आपको लेना है एक निम्बू, निम्बू की छिलके क कस कर लेना है अब आधा निम्बू का रस भी इसमें मिला देना अब इसमें कोकोनेट ओयल एड़ करना है थोड़ी सी हनी और मिलाने के लिए गुलाब जल इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और फेश वॉज करके इसे अपलाय करना है इसे पांच से साथ मिनट लगे रहने दे जिससे skin youthful और glowing लगती है आपको इसे धुना नहीं है आपको गीला कपड़ा या वेट टीसुसे से पोच लेना है इस face pack को आप पार्टी या फंसल में जाने से पहले use कर सकते हो इससे आपको facial वाली glow मिलेगी चलते हैं second step पितरब और बनाते है skin polishing serum serum बनाने के लिए आपको एक pen लेना है इसमें एक कप पानी डालना है इसमें एक चमच अलसी के बीज को डालना है अलसी के बीज यानी flaxis ये skin में कसावाट लाता है और skin को whiten करने के लिए अच्छा होता है अब आपको लेना है एक चमच चावल चावल में antioxidant, vitamins और folic acid भरपूर होती है जो आपके skin की कई समस्याओं को दूर करती है इन दोनों को boil करके छान लेना है अब इसमें मिलाना है aloe vera gel aloe vera gel आपके skin के pH balance को maintain करता है अब last में इसमें मिलाना है vitamin E की capsule vitamin E की capsule में anti-aging properties होती है जो skin को even tune करता है अब सभी चीजों को mix कर लेना है यह serum आप 10 दिन तक fridge में store करके रख सकते हो आपको सोने से पहले थोरा सा serum अपने face पर apply करना है हलका massage करना है और next morning ढो लेना है आपको एक से दो बार के use में ही फर्क पता चलने लगेगा तो इस face pack और serum को आप use कीजिए और अपने result मेरे साथ जरूर सेयर कीजिए मिलती हूँ मैं आपसे next video में तब तक के लिए bye and take care